हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम जो चैप्टर आपका बाकी जो बचा हुआ था उसको रीड करते हैं। आपका जो किसके बारे में आप बात कर रहे थे इस चैप्टर में, जो भी आपके ऑक्यूपेशंस होते हैं उनके बारे में आपने इसमें बात की थी। अब नेक्स्ट हमारा जो चलते हैं वो क्या है, आर्किटेक्ट्स है। आर्किटेक्ट कौन होते हैं? जो एक डिज़ाइनर होते हैं बिल्डिंग्स वगैरह के। Architect design building, homes and other structures. क्या आर्किटेक्ट्स क्या डिज़ाइन करते हैं? बिल्डिंग्स की, होम की और अदर जो दूसरी स्ट्रक्चर होती हैं उनको। लाइक इंजीनियर्स, जैसे इंजीनियर होते हैं, architects also draw up basic design of a building called blueprints. उसे क्या बोलते हैं? आर्किटेक्ट जो होते हैं वो भी एक बेसिक डिज़ाइन ड्रॉ करते हैं ब्लूप्रिंट पर ही। These are the plans they use to build build a structure. और इस प्लान्स का जो यूज़ होते हैं वो इस स्ट्रक्चर को बनाने के लिए मतलब प्रयोग किया जाता है। कोई भी स्ट्रक्चर है किसी बिल्डिंग की हो या फिर कोई अदरवाइज कोई भी हो। Architect are trained at the school of architecture, यानी कि जो आर्किटेक्ट जो होते हैं वो ट्रेन किए जाते हैं जो आर्किटेक्चर का जो स्कूल होते हैं, मतलब कि जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज में इंजीनियरिंग की जाती है वैसे ही आर्किटेक्चर जो स्कूल होते हैं उन्हीं में ही आर्किटेक्ट जो होते हैं वो ट्रेन किए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा टीचर्स। टीचर्स कौन होते हैं? Teachers instruct and educate students. Teachers क्या करते हैं? स्टूडेंट को इंस्ट्रक्ट करते हैं और उन्हें एजुकेटेड करते हैं। They teach one or more subject, वे मतलब एक या एक से अधिक सब्जेक्ट भी पढ़ा सकते हैं। Teachers at the university level are called professor. जो यूनिवर्सिटी लेवल के जो टीचर्स होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? प्रोफेसर बोलते हैं। यूनिवर्सिटी लेवल के कौन से होते हैं? जो आपके ट्वेल्थ के बाद जो भी आपके जिस भी फील्ड में आप जाओगे, बी ए, बी एस सी वगैरह, जो भी आपको टीचर पढ़ाएंगे तो आप उन्हें क्या कहेंगे? प्रोफेसर बोलेंगे। नेक्स्ट है हमारा नर्सेज। नर्सेज कौन होती हैं? आपने देखा होगा हॉस्पिटल्स में जो नर्सेज होती हैं उनका क्या क्या वर्क होता है। Nurses take care of patients, यानी कि जो नर्स जो होती हैं वो किसकी देखभाल करती हैं? मरीजों की देखभाल करती हैं। दे हेल्प द डॉक्टर्स, और डॉक्टर की हेल्प करती हैं। लैब टेक्नीशियंस जो होते हैं उनकी भी, एंड फिजिकल थेरेपिस्ट जो होते हैं, मतलब जो तुम्हारे इसमें जो हॉस्पिटल में जितने भी लैब टेक्नीशियन वगैरह होते हैं उन सबकी हेल्प कौन करती है? नर्स करती है। Nurses keep regular record of patients. और नर्स का एक और काम क्या होता है कि वो जो पेशेंट्स जो एडमिट होते हैं या फिर कोई भी जो भी पेशेंट दवाई लेने के लिए आता है उनका पूरा रिकॉर्ड किसके पास होता है? नर्सेज के पास ही होता है। Nurses make sure that patient take their medicine on time, और उनको समय पर दवाई देने का काम भी कौन करती है? नर्सेज करती हैं। फोटोग्राफर कौन होते हैं? जो फोटो पिक करते हैं। Photographers take picture that are used for a variety of purpose.
फोटोग्राफर कौन क्या करते हैं? पिक्चर लेते हैं और that are use for variety और उसकी अलग अलग वैरायटी या पर्पज से क्या करते हैं वे? उन्हें सेट करते हैं मतलब उपयोग करते हैं उनका। The picture are taken by cameras और पिक्चर्स जो होती हैं वो किसके द्वारा ली जाती हैं? कैमरे से and can be used for advertising in newspaper और मैगजीन्स और ये पिक्चर्स जो होती हैं, कहाँ पर यूज़ कर जा सकती हैं? एडवर्टाइज जो होते हैं आपके वहाँ पर, जैसे न्यूज़पेपर में एडवर्टाइज होते हैं या फिर मैगजीन में जो एडवर्टाइज होते हैं, उनके ऊपर जो पिक्चर्स आती हैं, वो किसके द्वारा पिक की जाती हैं? किसके द्वारा ली जाती है वो? फोटोग्राफर के द्वारा। The pictures may be sold as work at of art और प्रिजर्व एज मेमोरीज मतलब ये पिक्चर्स जो होती हैं एक आर्ट का ही वर्क होता है और इसे, इस मेमोरीज को हम मतलब काफ़ी लंबे समय तक रख सकते हैं। मतलब जो भी आपकी पिक्चर्स होती हैं, छोटी, बड़ी, कितनी पुरानी, दस साल, बीस साल, वो सब आप उन्हें क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा let us do हमें क्या करना है? List out some of the people who help you daily by their occupation और जॉब क्या आपको लिस्ट बनानी है? ऐसे कौन से लोग होते हैं जो आपके डेली जो मतलब व्यवसाय में हेल्प करते हैं? तो मतलब जैसे कि आपकी कौन कौन मतलब जैसे पुलिसमैन है या फिर कोई इंजीनियर है जो डेली यूज़ में जो ज़्यादा से ज़्यादा जिसका आप जिसकी हेल्प लेते हैं, उसके बारे में हम क्या यहाँ पे राइट करेंगे। वो कौन हो सकते हैं? अब आप देख सकते हैं इसमें नर्सेज होती हैं, अगर आप बीमार पड़ते हैं तो उनकी भी ज़रूरत पड़ती है, टीचर्स की भी ज़रूरत पड़ती है और डॉक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है और आपके जो मैकेनिक्स होते हैं उनकी भी, ब्यूटिशियंस की भी डेली तो नहीं पड़ती, वीवर्स जो होते हैं कपड़ा बुनने वाले, tailor, driver, potters, I mean जितने भी आपके वर्कर्स हैं, फार्मर्स, जिन्हें आप, जिन्हें की हेल्प से आप अपना वर्क करते हैं, तो उनके बारे में हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, राइट करेंगे। नेक्स्ट है हमारा टाइम टू आंसर, इसमें आपको आंसर देने हैं क्या work with a needle and thread, क्या किससे काम करते हैं, नीडल और थ्रेड से काम करते हैं to make beautiful design on cloth. कौन होते हैं वो जो क्या करते हैं, उससे जो कपड़े पे कढ़ाई करने का जो काम करते हैं सुई और धागे की सहायता से, वो कौन होते हैं, एम्ब्रॉयडर जो होते हैं आपके, वो क्या है, इस, इसमें आपका फर्स्ट जो फिल इन द ब्लैंक्स है इसमें क्या जाएगा आपका एम्ब्रॉयडर्स आ जाएगा। Is the process of producing fabric from yarn, एक मतलब जो प्रोड्यूस करता है एक फैब्रिक से, धागे से धागा बनाने का, तो वो कौन होता है आपका वीवर। थर्ड है आपका investigate crimes, catch speeding driver and impose fines, यानी कि फाइन लेते हैं और जो क्राइम्स होते हैं उनको इन्वेस्टिगेट करने का काम किस किसका होता है, पुलिसमैन का। नेक्स्ट है हमारा use scissor, comb and variety of beauty product to make people look smart and beautiful. क्या जो आपके कौन होते हैं ब्यूटिशियन जो होते हैं उनका क्या काम होता है, वो आपके किसका यूज़ करते हैं? सीजर का, कोम का और अदर वैरायटी जो ब्यूटी के लिए जो प्रोडक्ट यूज़ किए जाते हैं उनका। और एक इंसान को मेक क्या बना देता है? स्मार्ट एंड ब्यूटीफुल, स्मार्ट भी और सुंदर भी। नेक्स्ट है हमारा, इसमें क्या दिया हुआ है, ये टर्म्स दिए हुए हैं। ऑक्यूपेशन क्या होता है? Work that a person does to earn money, यानी कि वो काम जिससे हमें क्या मिलता है, पैसा मिलता है, तो हम उसे क्या बोलते हैं? ऑक्यूपेशन बोलते हैं। प्रोफेशनल कौन लोग कौन होते हैं? People who have educational degree, जिनके पास क्या होती है, एजुकेशनल डिग्री होती है, which help them in getting a job, और जिसकी सहायता से उन्हें जॉब मिलती है। नेक्स्ट है हमारा प्रोफेसर। प्रोफेसर कौन होते हैं? मैंने अभी बताया भी था आपको, teacher at a university level, वो टीचर जो यूनिवर्सिटी लेवल पर पढ़ाते हैं वो कौन होते हैं? हमारे प्रोफेसर होते हैं। नेक्स्ट है village people are mainly occupied occupied in agriculture and animal husbandry. Village people मतलब गाँव में रहने वाले जो लोग होते हैं उनका मेन ऑक्यूपेशन क्या होता है? एग्रीकल्चर यानी कि खेती और एनिमल हस्बेंड्री यानी कि पशुपालन। People in town and cities are engaged in different type of jobs और ऑक्यूपेशंस, यानी कि जो लोग टाउन या सिटीज़ में रहते हैं वो इंगेज करते हैं अलग अलग प्रकार की जॉब या व्यवसाय कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा people train for a particular job, मतलब किसी भी इंसान को एक पर्टिकुलर जॉब के लिए ट्रेन किया जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? स्किल और सेमी स्किल्ड लेबरर्स। जो आपके दैनिक जो मजदूर होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? स्किल्ड और सेमी स्किल्ड लेबरर्स जो लेबरर जो होते हैं। Some people have educational degree, कुछ लोग क्या होते हैं एजुकेशनल डिग्री डिग्री रखते हैं, which help them in getting a job, जिसकी सहायता से उन्हें क्या मिलती है, जॉब मिलती है। दे आर कॉल्ड प्रोफेशनल्स, इसलिए उन्हें क्या बोलेंगे हम, प्रोफेशनल्स बोलेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्राफ्ट्समैन कौन होते हैं? Craftsman like carpenter, weaver and potter make beautiful pieces of art. जो क्या आर्ट के मतलब सुंदर पीस बनाते हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं? क्राफ्ट्समैन बोलते हैं। क्या कारीगर कौन से होते हैं? जैसे कारपेंटरिंग का जो काम करते हैं, बढ़ई का जो काम करते हैं, वीवर कपड़ा बुनने का जो काम करते हैं, पोटर कौन होते हैं? पोटर आपके जो बर्तन बनाते हैं, कुम्हार जिसे बोलते हैं, आप मिट्टी के बर्तन जो बनाते हैं उन्हें बोलते हैं। We can use in our daily life, हम इन्हें क्या करते हैं अपनी डेली लाइफ में उनका उपयोग करते हैं। अब आपकी जो नेक्स्ट है ये क्या है, इसमें बुक एक्सरसाइज है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में आपको राइट कराएंगे, ठीक है। इसके जो क्वेश्चन आंसर हैं और क्या है इसमें फिल इन द ब्लैंक्स और मैच द फॉलोइंग, ये तीनों चीज़ें जो हैं आपकी हम मतलब नेक्स्ट वीडियो जो आएगी उसमें राइट करा देती हूँ मैं। एक बार आपको ओरल बता रही हूँ। Fill in the blank, potter make different article with the help of a, मतलब जो पोटर्स जो होता है वो अलग अलग प्रकार के बर्तन बनाता है, किसकी सहायता से बनाता है, ये आपको खुद एक बार इसमें राइट करना है। मैं सिर्फ हिंदी बताऊंगी, आपको सोच के राइट करना है ये, ठीक है। फिर जब मैं राइट कराऊंगी तो आपको क्या करना है, ये मैच करना है।
The main occupation of people in village, जो गाँव में रहने वाले जो लोग होते हैं उनका मेन ऑक्यूपेशन क्या होता है, आपको ये दोनों इसमें राइट करने हैं। थर्ड है पुलिसमैन किसकी और किसकी हेल्प करते हैं, एंड हेल्प पीपल क्या करते हैं, उसके बीच में क्या आना चाहिए वो आपको देखना है। डॉक्टर्स ट्रीट द किनको, कौन से लोग होते हैं जिनको डॉक्टर ट्रीट करते हैं। University level teachers are called, जो यूनिवर्सिटी लेवल के जो टीचर होते हैं उन्हें क्या कहकर पुकारते हैं, ये आपको इसमें बताना है। नेक्स्ट है हमारा match the following, taking picture, picture कौन लेता है आपको देखना है सामने, जो आपके मैच द फॉलोइंग जो है ये, ये आपको देखने हैं। क्या इसमें आपको फर्स्ट जो है आपका क्या दिया हुआ है, टेकिंग पिक्चर्स, यानी कि पिक्चर कौन लेता है आप बता सकते हैं, उसमें आप सामने राइट करेंगे, ना कि ऐसे मैच नहीं करना। ने-, नेक्स्ट है स्टिचिंग गारमेंट्स, यानी कि जो आपके कपड़ों को जो सिलाई करता है वो कौन होते हैं। बिल्डिंग में बिल्डिंग मशीन्स, मशीनें कौन बनाता है उसके बारे में आप बताएंगे, इसमें से कौन होगा। नेक्स्ट है मेकिंग बिल्डिंग और बिल्डिंग मेकिंग बिल्डिंग, बिल्डिंग बनाते हैं। टेकिंग केयर ऑफ पेशेंट्स, और किनकी उसकी पेशेंट्स की जो देखभाल करती है वो कौन होते हैं, उनके बारे में आपको यहाँ पर राइट करना है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में इसकी जो बुक एक्सरसाइज है वो हम क्या करेंगे, कम्प्लीटली राइट करेंगे और उसके बारे में आपके साथ डिस्कस करेंगे। Okay students, thanks.